नमस्कार, मैं प्रज्ञा धराधर तीस खबरों में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं देश प्रदेश के अब तक के प्रमुख खबरों को। 17 सितंबर आने में सिर्फ छह दिन शेष बचे हैं जब प्रधानमंत्री मोदी राष्ट्रीय राजधानी में India International Convention and Expo Centre Dwarka में इस योजना का शुभारंभ करेंगे। योजना के लॉन्च होने के बाद लाभार्थियों को रियायती दरों पर ब्याज मुहैया कराने के साथ पंद्रह हजार रुपए प्रोत्साहन के रूप में मिलेंगे। यही नहीं, कारीगरों को हर महीने अधिकतम सौ ट्रांजेक्शन के लिए हर ट्रांजेक्शन पर एक रुपए के हिसाब से भी पैसा मिलेगा। योजना खासकर गरीब तबके के लोगों को आत्मनिर्भर बनाने के लिए शुरू की जा रही है। लद्दाख से फाइटर जेट ऑपरेशन के लिए तीसरा एयरबेस हमारी सेना को मिलने जा रहा है। आपको बता दें कि फाइटर जेट ऑपरेशन के लिए तीसरा एयरबेस पूर्वी लद्दाख के न्योमा में बनेगा। बता दें कि जहां तीसरा एयरबेस बनेगा वो चीन की सीमा से महज 35 किलोमीटर दूर होगा। रक्षा, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के द्वारा 12 सितंबर को इसकी आधारशिला रखी गई। जानकारी के मुताबिक इसका निर्माण सीमा सड़क संगठन यानी बीआरओ करेगी। बीआरओ सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक करीब तीन साल में दो सौ अठारह करोड़ की लागत से यह बनकर तैयार होगा। All India United Democratic Front प्रमुख मौलाना बदरुद्दीन अजमल ने सनातन धर्म को लेकर डीएमके नेताओं के बयानों की निंदा की है। उन्होंने स्पष्ट कहा है कि कोई किसी के धर्म के बारे में कुछ कहे यह बहुत गलत बात है। कोई भी किसी भी धर्म के ऊपर चाहे कोई भी करे, चाहे बदरुद्दीन करे, बुरा हो, गलत बात है। हर एक को दूसरे के धर्म का सम्मान करना चाहिए, इज्जत करनी चाहिए और हम लोग इस किस्म के बयान को नहीं मानते हैं, हम इसको बुरा मानते हैं और इसको नकारते हैं। अमेरिका के राष्ट्रपति जी बीस शिखर सम्मेलन से लौटते ही मुश्किल में फंस गए हैं। हाउस स्पीकर मैकार्थी ने उनके खिलाफ महाभियोग जांच शुरू करने की मंजूरी दे दी है। स्पीकर ने कहा है कि वह सदन की एक कमेटी को बाइडेन परिवार के व्यापारिक सौदों को लेकर उनके खिलाफ महाभियोग जांच शुरू करने का निर्देश दे रहे हैं। Republican House speaker Kevin McCarthy ने मंगलवार को यह कदम उठाया है। दो हज़ार चौबीस के राष्ट्रपति चुनाव से पहले स्पीकर का यह ऐतिहासिक कदम डेमोक्रेटिक पार्टी को भारी पड़ सकता है। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने एक महत्वपूर्ण फैसले में कहा है कि केवल अपराध की सजा के आधार पर किसी सरकारी सेवक को बर्खास्त नहीं किया जा सकता। ऐसा करने के लिए विभागीय जांच की कार्यवाही जरूरी है। कोर्ट ने सुप्रीम कोर्ट के तमाम फैसलों के हवाले से कहा कि संविधान के अनुच्छेद तीन सौ ग्यारह दो के तहत किसी सरकारी सेवक को बिना जांच कार्यवाही के बर्खास्त या सेवा से हटाया या रैंक घटाया नहीं जा सकता। इसी के साथ कानपुर देहात के उच्च प्राथमिक विद्यालय रसूलपुर के सहायक अध्यापक को दहेज हत्या में मिली उम्र कैद की सजा पर बीएसए द्वारा बर्खास्त करने के आदेश को अवैध करार देते हुए रद्द कर दिया और अनुच्छेद तीन सौ ग्यारह दो के उपबंधों के अनुसार नए सिरे से दो माह में आदेश पारित करने का निर्देश दिया है। भारतीय बिजनेस जगत के दिग्गज हर्ष गोयनका ने भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन के चेयरमैन की सैलरी को लेकर इंटरनेट पर नई बहस छेड़ दी है। उन्होंने एक ट्वीट में पूछा कि इसरो के चेयरमैन सोमनाथ की सैलरी दो दशमलव पाँच लाख रुपए महीना है, क्या यह सही और निष्पक्ष है? आइए समझें कि उनके जैसे लोग पैसे से परे अन्य कारकों से प्रेरित होते हैं। वे जो कुछ भी करते हैं वह विज्ञान और अनुसंधान के प्रति अपने जुनून और समर्पण के लिए, अपने देश में योगदान देने के लिए, राष्ट्रीय गौरव के लिए और अपने उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए संदर्भ में व्यक्तिगत पूर्ति के लिए करते हैं। मैं उनके जैसे समर्पित लोगों के प्रति अपना सिर झुकाता हूँ।
NASA के वैज्ञानिकों ने पृथ्वी से कई प्रकाश वर्ष दूर तक विशाल ग्रह का पता लगाया है, जो पानी के महासागरों से भरा हो सकता है। सुदूर ग्रह में जीवन की संभावनाओं को जगाने वाला रासायनिक संकेत भी मिला है। दरअसल NASA के जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप ने सौर मंडल के बाहर एक ग्रह पर मीथेन और कार्बन डाइऑक्साइड सहित कुछ अणुओं की मौजूदगी का खुलासा किया। जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप ने से मिली इस जानकारी से उन हालिया अध्ययनों को बल मिलता है, जिसमें के टू अठारह बी ग्रह के एक हाइसिन एक्सोप्लैनेट होने की संभावना जताई गई थी। सनातन धर्म पर टिप्पणी को लेकर तमिलनाडु सरकार में मंत्री और मुख्यमंत्री एम के स्टालिन के बेटे उदयनिधि स्टालिन के खिलाफ एक और एफआईआर दर्ज हुई है। धार्मिक भावनाओं को आहत करने के आरोप में मुंबई के मीरा रोड पुलिस स्टेशन में यह एफआईआर दर्ज की गई। एफआईआर में विभिन्न समूहों के बीच नफरत फैलाने के लिए आईपीसी की धारा एक सौ तिरपन ए और धार्मिक भावनाएं आहत करने के लिए आईपीसी की धारा दो सौ पंचानवे ए को शामिल किया गया है। यदि आप एजेंसी के गोडाउन जाकर सिलेंडर लेते हैं तो डिलीवरी के लिए तय राशि एजेंसी आपको देगी। दरअसल एलपीजी गैस सिलेंडर के साथ उसका होम डिलीवरी चार्ज भी इसमें शामिल होता है। ऐसे में यदि आप सीधे एजेंसी के गोडाउन से सिलेंडर लेते हैं तो एजेंसी आपको लगभग बीस रुपए वापस देती है। इस राशि को आप कंपनी से ले सकते हैं। यदि कोई एजेंसी इस पैसे को देने से मना करती है तो आप Indian gas toll free number एक आठ शून्य शून्य दो तीन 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 पाँच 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 पर कॉल करके शिकायत कर सकते हैं। विपक्षी गठबंधन Indian National Development Inclusive Alliance में रैली की जगह को लेकर गंभीर मतभेद उभर गए हैं। क्षेत्रीय दल आने वाले विधानसभा चुनाव वाले राज्यों में कांग्रेस के साथ रैली का मंच साझा करने को तैयार नहीं है। सूत्रों के मुताबिक इन दलों ने कांग्रेस से कहा है कि जब चुनाव अलग अलग लड़ना है तो एक मंच पर खड़े होने से उनको नुकसान होगा। इंडिया गठबंधन में विधानसभा चुनाव से पहले साझा रैलियों पर एक राय नहीं बन पा रही। मुंबई बैठक के बाद देश भर में दिल्ली, चेन्नई, गुवाहाटी, पटना और लखनऊ में साझा रैली के साथ ही चुनावी राज्यों में भी इंडिया गठबंधन की साझा रैली का प्रस्ताव आया था। संसद के विशेष सत्र से ठीक एक दिन पहले नई संसद भवन के गजद्वार पर ध्वजारोहण होगा। सत्रह सितंबर को राज्यसभा चेयरमैन और लोकसभा स्पीकर ओम बिरला नई संसद के गजद्वार पर तिरंगा झंडा फहराएंगे। इस दौरान Pm modi भी मौजूद रह सकते हैं। संसद के विशेष सत्र के दौरान उन्नीस सितंबर को पुराने संसद भवन से नई संसद भवन में शिफ्टिंग का कार्यक्रम होगा। बता दें कि मोदी सरकार ने अठारह से बाईस सितंबर तक संसद का विशेष सत्र बुलाने का ऐलान किया है। संसद के कर्मचारियों की नई वर्दी पर कमल का फूल होने पर कांग्रेस ने मंगलवार को बीजेपी पर हमला किया। लोकसभा में कांग्रेस के सचेतक और सांसद मणिकम टैगोर ने सवाल उठाते हुए कहा कि राष्ट्रीय पशु बाघ और राष्ट्रीय पक्षी मोर है के बजाय सिर्फ कमल को ही क्यों है। उन्होंने सोशल मीडिया एक्स पर कटाक्ष करते हुए लिखा, सिर्फ कमल ही क्यों, मोर क्यों नहीं या बाघ क्यों नहीं, या बीजेपी पार्टी का चुनाव चिन्ह नहीं है। ओम बिरला जी, यह गिरावट क्यों? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मंगलवार को अपने कार्यालय के अधिकारियों और कर्मचारियों से मुलाकात की और जी बीस शिखर सम्मेलन को लेकर उनके अनुभवों के बारे में जानकारी हासिल की। सूत्रों ने यह जानकारी देते हुए बताया कि प्रधानमंत्री इसके बाद विदेश मंत्रालय के अधिकारियों सहित सभी स्तर के कर्मचारियों से मिलने और उनसे बातचीत करने के लिए सुषमा स्वराज भवन पहुंचे। इस सम्मेलन के सफल आयोजन के लिए दुनिया भर के नेताओं ने Pm modi के नेतृत्व की खूब तारीफ भी की।
रेलवे बोर्ड पिछले साढ़े चार सालों में 25 जोड़ी semi high speed Vande Bharat train चला चुका है। देश के विभिन्न शहरों के बीच दिन रात फराटा भरते हुए इन ट्रेनों ने अब तक संतावन लाख किलोमीटर से अधिक की दूरी नाप ली है। इस प्रकार वंदे भारत ट्रेनों ने सूर्य की परिधि के बराबर का पूरा चक्कर लगा दिया है। उल्लेखनीय पहलू यह है कि सुरक्षित परिचालन के साथ वंदे भारत ट्रेनों संरक्षा के मामले में भी अव्वल साबित हो रही है। सरकारी स्कूलों में चल रही नौवीं से बारहवीं तक की त्रैमासिक परीक्षा के प्रश्न पत्र लीक हो गए हैं। ये प्रश्न पत्र कटरा बाजार स्थित किशोर जनरल स्टोर और नमक मंडी स्थित विद्यासागर स्टेशनरी पर खुलेआम बिक रहे हैं। कोई भी व्यक्ति जाकर खुद को शिक्षक और स्कूल का नाम बताए तो स्टेशनरी संचालक बिना जांच परखे ही उन्हें प्रश्न पत्र उपलब्ध करा रहे हैं। इस मामले में दोनों स्टेशनरी पर परीक्षा शुरू होने के एक दिन पहले सोमवार को जाकर सिटिंग किया तो दुकान पर काउंटर पर ही प्रश्न पत्र के बंडल के ढेर लगे हुए थे। विमान खराब होने के बाद भारत में फंसे कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो को भारत ने Pm modi का प्लेन ऑफर किया था। हालांकि कनाडाई पक्ष ने अपने बैकअप एयरक्राफ्ट का इंतजार करना मुनासिब समझा। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक कनाडा के प्रधानमंत्री को एयर इंडिया विमान की पेशकश की गई थी। यह वही विमान है जिसमें Pm modi यात्रा करते हैं। गौरतलब है कि ट्रूडो और उनके साथ आया डेलीगेशन विमान में खराबी के बाद दिल्ली में ही रुका हुआ था। मंगलवार दोपहर को बैकअप विमान आने के बाद कनाडा के प्रधानमंत्री अपने दल के साथ रवाना हुए थे। एक फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट को लेकर मणिपुर पुलिस द्वारा अपने खिलाफ दायर की गई एफआईआर का सामना कर रहे एडिटर्स गिल्ड ऑफ इंडिया ने सुप्रीम कोर्ट को बताया कि उसने भारतीय सेना के निमंत्रण पर मणिपुर का दौरा किया था। गिल्ड के अध्यक्ष सीमा मुस्तफा को 12 जुलाई को लिखे गए सेना के पत्र से पता चलता है कि उसने पत्रकारों के इस संगठन से उसके द्वारा प्रकाश में लाई गई स्थानीय मीडिया की रिपोर्टों की जांच करने के लिए कहा था। पत्र में कहा गया था कि स्थानीय मीडिया तथ्यों को गलत पेश करता है, जो पत्रकारिता नैतिकता के सभी मानदंडों का उल्लंघन करता है और इस कड़ी में आगे की हिंसा भड़कने में इसका प्रमुख योगदान हो सकता है। अंतर्राष्ट्रीय मैच के लिए भारत की राष्ट्रीय फुटबॉल टीम को एक ज्योतिषी की सलाह पर चयन किए जाने की बात सामने आई है। इंडियन एक्सप्रेस के मुताबिक फुटबॉल टीम के कोच इगोर स्टिमैक मैच से पहले ज्योतिषी को खिलाड़ियों के विवरण दिया करते थे और फिर उनकी सलाह पर टीम चुनी जाती। कोच से ज्योतिषी का परिचय अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ के एक शीर्ष अधिकारी ने कराया था। नागालैंड विधानसभा ने सोमवार को देश में प्रस्तावित समान नागरिक संहिता और वन संरक्षण अधिनियम को कार्यान्वयन का विरोध किया और 16 सूत्रीय समझौते और अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर ए के तहत सुरक्षा की मांग की। हिंदुस्तान टाइम्स के अनुसार मानसून सत्र के पहले दिन Nationalist Democratic Progressive Party, Bhajpa, NCP, NPP, LJP, Ramvilas, Naga People's Front, NPF, RPI, Athawale, JDU और निर्दलीय सहित सभी दलों ने इन मुद्दों पर चर्चा की। शाहरुख खान की फिल्म जवान ने छह दिनों में ही ताबड़तोड़ कमाई करके फैंस को ही नहीं बॉलीवुड को भी हैरान कर दिया है। वहीं वर्ल्ड वाइड 500 करोड़ की कमाई करने के बाद कई लोगों का कहना है कि यह शाहरुख खान की साल 2023 में दूसरी ब्लॉकबस्टर साबित हो गई है। बॉक्स ऑफिस ट्रैकर संचलित के शुरुआती आंकड़ों के अनुसार जवान ने छठे दिन छब्बीस दशमलव पाँच शून्य करोड़ की कमाई की है, जिसके बाद जवान का कलेक्शन तीन सौ पैंतालीस दशमलव।
पाँच आठ करोड़ हो गया। वर्ल्ड वाइड कलेक्शन की बात करें तो पाँच सौ पचहत्तर दशमलव आठ करोड़ की कमाई करते हुए छह सौ करोड़ की तरफ बढ़ रही है, जबकि इंडिया ग्रॉस तीन सौ तिरासी दशमलव आठ करोड़ है। दक्षिण भारत में निपाह वायरस के मामले तेजी से बढ़ रहे हैं। हाल ही में केरल में निपाह वायरस दो लोगों की मौत की खबर सामने आई है। वहीं केरल के कोझिकोड जिले में और दो लोग निपाह वायरस से संक्रमित हो चुके हैं। ऐसे में केरल सरकार ने अलर्ट जारी कर दिया है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया ने कहा कि स्थिति का जायजा लेने और निपाह वायरस संक्रमण से निपटने में राज्य सरकार की सहायता के लिए विशेषज्ञों की एक केंद्रीय टीम केरल भेजी गई है। दक्षिण भारत में निपाह वायरस से मामलों में तेजी देखी जा रही है। जी बीस सम्मेलन की सफलता के बाद Pm modi सम्मेलन की ड्यूटी में लगे पुलिसकर्मियों के साथ डिनर कर सकते हैं। रिपोर्ट की माने तो Pm modi जी बीस सम्मेलन बेहतरीन ड्यूटी देने वाले जवानों को मिलकर और उनके साथ डिनर करके बधाई देने की तैयारी कर रहे हैं। इस बात की घोषणा जल्द ही की जा सकती है। जानकारी के मुताबिक Pm modi 16 सितंबर को पुलिसकर्मियों के साथ डिनर कर सकते हैं। इस डिनर का आयोजन आईटीपीओ में किया जाएगा। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने शिवसेना धड़े के प्रमुख उद्धव ठाकरे पर एक जनसभा के दौरान पलटवार किया। हाल ही में खत्म हुए जी बीस शिखर सम्मेलन में शिंदे की ब्रिटेन के पीएम ऋषि सुनक से मुलाकात हुई थी। उन्होंने सुनक के साथ एक तस्वीर सोशल मीडिया पर शेयर भी की थी। इस पर प्रतिक्रिया देते हुए उद्धव की तरफ से कहा गया था कि दोनों एक दूसरे से क्या बात कर रहे होंगे और किस भाषा में बात हो रही होगी। टाइम्स ऑफ इंडिया की खबर के मुताबिक इस पर अब शिंदे की तरफ से तीखी प्रतिक्रिया दी गई है। दिल्ली गाजियाबाद मेरठ रैपिड रेल को लेकर बड़ी अपडेट सामने आई है। देश की पहली रैपिड रेल की शुरुआत जल्द होने जा रही है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हरी झंडी दिखाकर इसके पहले सेक्शन की शुरुआत करेंगे। National capital region transport corporation की माने तो दिल्ली एनसीआर के रैपिड रेल कॉरिडोर की देखभाल करने वाली नोडल एजेंसी 17 किलोमीटर के पहले खंड को इसी महीने शुरू कर सकती है। यह रेल नेटवर्क सिस्टम शुरू होने के बाद रैपिड रेल वंदे भारत एक्सप्रेस को पीछे छोड़ते हुए भारत की सबसे तेज रेल होगी। बॉलीवुड के मशहूर कॉमेडी एक्टर बीरबल खोसला का निधन हो गया। उन्होंने मंगलवार 12 सितंबर की शाम साढ़े पाँच बजे अंतिम सांस ली और उनकी उम्र चौरासी साल थी। आपको बता दें कि उन्होंने कई शानदार हिंदी फिल्मों में अपने कॉमिक रोल से लोगों को खूब हंसाया है। बीरबल के निधन की खबर से मनोरंजन जगत से जुड़े लोगों को दुखी कर दिया है। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार कुछ समय पहले उनके सिर पर चोट लगी थी, जिसके बाद से वे परेशान थे। सतिंदर ने चौरासी साल की उम्र में अंतिम सांस ली। अयोध्या में बन रहे भव्य राम मंदिर का जनवरी 2024 में उद्घाटन होना है। उद्घाटन की तैयारियां जोरों शोरों पर चल रही है। इसी बीच चर्चा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी राम मंदिर का उद्घाटन कर सकते हैं। ऐसे में इस मुद्दे पर सियासत भी शुरू हो गई है। राम मंदिर का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से कराए जाने पर सपा सांसद एस टी हसन भड़क गए। एस टी हसन ने कहा कि राम मंदिर का उद्घाटन किसी महंत के हाथों होना चाहिए, न कि किसी राजनीतिक पद पर बैठे व्यक्ति से। बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक पर कोर्ट के आदेश की अवमानना करने को लेकर पटना हाईकोर्ट के जस्टिस पीबी बजंत्री और जस्टिस अरुण कुमार झा के द्वारा कार्रवाई करते हुए उनके ऊपर बीस हजार रुपए का जुर्माना लगाया गया है। बता दें कि यह मामला शिक्षक नियोजन से जुड़ा हुआ है। दरअसल 9 सितंबर 2023 इस मामले में सुनवाई करते हुए आदेश जारी किया गया था कि राज्य सरकार को अभ्यावेदन देना होगा और इस मामले में शिक्षा विभाग को दो महीनों के अंदर ही फैसला लेना होगा, लेकिन इस आदेश के बाद भी विभाग ने फैसला नहीं माना। बता दें कि एशिया कप सुपर चार राउंड में टीम इंडिया की जीत के बाद कुछ श्रीलंकाई फैंस इतने खफा हो गए कि उन्होंने स्टेडियम में बैठे भारतीय फैंस से मारपीट कर ली। सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें एक श्रीलंकाई फैन पहले भारतीय फैन को गाली देता है और उसके बाद वो उस पर थप्पड़ और मुक्के बरसाता है। कोलंबो के स्टेडियम में बैठे दूसरे फैंस आरोपी युवक को रोकने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो लगातार मारपीट करता रहता है। Central selection board of constables Bihar ने बिहार पुलिस कांस्टेबल भर्ती परीक्षा 2023 के लिए सेंटर्स की लिस्ट जारी कर दी है। वे कैंडिडेट्स जिन्होंने आवेदन किया है वे आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर चेक कर सकते हैं कि उनका एग्जाम किस शहर में आयोजित होगा। ऐसे में सेंटर की लिस्ट चेक करने के लिए website C S B C dot B I H dot N I C dot in पर जा सकते हैं। बता दें कि C S B C Bihar police constable परीक्षा का आयोजन एक, सात और पंद्रह अक्टूबर दो हज़ार तेईस को किया जाएगा। बिहार में डेंगू के मामलों में लगातार बढ़ोतरी होती जा रही है। बता दें कि अब राज्य में डेंगू के मामले 1100 के पार पहुंच चुके हैं। बता दें कि नए मामलों में सबसे अधिक बिहार की राजधानी पटना में सत्तर नए मरीज मिले हैं। वहीं इसके बाद भागलपुर में उन्नीस, जमुई में सत्ताईस, बेगूसराय में चौदह और वैशाली में दस मरीज मिले हैं। ऐसे में इसको लेकर स्वास्थ्य विभाग की ओर से सभी जिलों में विशेष अलर्ट जारी किया गया है। हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है नुनू गोलू कुमार, मोहम्मद सकीर हुसैन कुशवाहा, अंजलि, अनवर करीम खान, हलेश्वर कुमार, अर्जुन राम, अंसुप्रिया, रंजीत कुमार झा, बाबूलाल मरांडी, राकेश यादव। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आप खुद का डेंगू से कैसे बचाव कर रहे हैं? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।